पुतिन पाँचवी बार रूस की सत्ता पर काबिज होते ही अपने इरादे साफ जाहिर कर दिये हैं और इन्हीं इरादों की जलक युक्रेन में मची इस तबाही में साफ दिख रही हैं रूस की ओर से हारिया हमलों में तेजी आने से युक्रेन कई मोर्चों पर पीछे की ओर खिसकता जा रहा है जंग में सैनिकों और हत्यारों की कमी से जूज रहे युक्रेन पर हर दिन मुसीबतों का पहाड तूट रहा है युक्रेन अपने बॉर्डर से जुड़े इलाकों की हिफाज़त करने में फेल हो रहा है फ्रंट लाइन पर सैनिकों की कमी अब युक्रेन को बड़े स्तर पर खलने लगी है यही वज़े है कि युक्रेन के कई कस्बों और शहरों पर रूस ने अपना जंडा गार दिया है और बचे कुछे युक्रेनी सैनिक अपने मोर्चों से पीछे हटने के लिए मजबूर हुए है जिसको लेकर युक्रेन की सैनिक खूफिय एजनसी के प्रमुक जनरल किरिलो बुड़नोव ने कहा कि युक्रेन की सैना देश के उत्तर पूर में एक गंभीर स्थिती का सामना कर रही है युक्रेनी सैना रूसी हमलों को विफल करने में नाकाम्याब रही है युक्रेन सैनिकों की कमी का सामना कर रहा है रूस ने युक्रेन के दूसरे सबसे बड़े शहर खारकीव के पास हमले कर कम से कम नौ बस्तियों और गाओं पर कबजा कर लिया है इतना ही नहीं हजार उनागरिकों को भागने के लिए मजबूर होना पड़ा है शीर्स युक्रेनी जनरल ने थारकीव में एक बंकर से वीडियो जारी कर बताया कि स्थिती काफी गंभीर है हर घंटे हालात खतरनाक मोड की ओर बढ़ रहे हैं सैनिकों की कमी के अलावा युक्रेन को हत्यारों की भी गंभीर किल्लत का सामना करना पड़ रहा है खास्तोर से तोप खाने गोला बारूद और अमेरिका से 61 बिलियन डॉलर के हत्यार जिन पर कई महिनों बाद अमेरिकी संसत ने मोहर लगाई थी युक्रेनी अधिकारियों और मिलिटरी एक्सपर्ट्स की तरह जनरल बुड़नोव ने भी माना कि उत्तरपूर में रूसी हमलों का मकसद साफ है कि युक्रेन के सैनिकों की कमी को और बढ़ाया जाए जिस से उन्हें कहीं और लड़ने से रोका जा सके बुड़नोव ने दावा किया कि अब बिलकुल यही हो रहा है युक्रेनी सेना पूर्वोत्तर में अपनी सुरक्षा को मजबूत करने के लिए बाकी फ्रेंट लाइन से सैनिकों को तैनात कर रही है जिसकी संख्या पहले से ही हर मोर्चों पर काफी कम हो चुकी है हमारी सभी सेनाए या तो यहां है या चासी वियार में है जनरल ने दक्षिड में करीब 120 मील दूर एक युक्रेनी गड़ का जिक्र कर कहा कि रूसी सैनिकों ने हाल के हफ्तों में हमला किया है हमारे पास जो कुछ भी था उसका इस्तेमाल किया है दुर्भागे से हमारे पास रिजर्व में कोई और नहीं है जनरल बुड़नोव ने उम्मी जताए कि युक्रेनी सेनाए अगले कुछ दिनों में बॉर्डर्स को मजबूत करने और मोर्चे पर रूस से बतला लेती दिखाई देंगी हाला कि उन्होंने अंदेशा जताया कि रूस खार्कीव के उत्तर में सुमी इलाके में एक नया हमना करसकता है युक्रेनी अधिकारी ने दावा किया कि बीते सोमवार को खारखीव के उत्तरपूर में बॉडर से करीब पांच मील दूर एक शहर वोवचांस में भी जंग छिड़ी थी जहां तैनाथ एक यूनिट के कमांडिंग लेफटिनेंट ने बताया कि रूस हवाई हमले कर शहर को तबहा करने में जुटा था दावा है कि रूस हर तीन मिनट में पांस से साफ वम गिरा रहा था बताया जाता है कि वोवचांस की आबादी युद्ध छिड़ने से पहले करीब सत्रा हजार थी जो आप दो सो से तीन सो परा पहुँची है जो इस इलाके से बच निकलने के लिए संगर्श कर रहे हैं ऐसे में आने वाले दिनों में रूसी रण नीतियां भी काफी हद तक युक्रेन जंग की दशा और दिशा तै करेंगी दरसल रूस ने युद्ध के बीच अपने रक्षा मंत्री को बदल कर बड़ा संदेश देने की कोशिश कर नया दाव चला है